गोपी चंद एक मध्यम वर्गीय आदमी था। उसकी चार बेटियां थीं। बड़ी बेटी सुनीता, उससे छोटी अनीता और छोटी बेटी कंचन और सीमा। उसने अपनी चारों बेटियों की शादी एक मध्यम वर्गीय परिवार में ही की थी। वक्त के साथ साथ चारों बेटियों के पतियों ने अपने अपने तरीके से मेहनत की, जिसमें दो बड़ी बेटियों के पति आज बहुत अमीर हो चुके थे और दोनों छोटी बेटियां अभी भी अपने मध्यम वर्गीय जिंदगी से ही जूझ रही थी। गोपी चंद अब काफी बूढ़े हो चुके थे, यहाँ तक कि उनकी बड़ी बेटी सुनीता की बेटी की भी शादी तय हो गई थी। अनीता मेरी बहन, मैं तुझे खुशखबरी देना चाह रही थी। मेरी बेटी निधि की शादी तय हो गई है, दो महीने की बाद की तारीख है। और देख बहन, तू तो जानती है यहाँ पर मैं अकेली पड़ जाऊंगी, इसीलिए शादी से पंद्रह दिन पहले मेरे पास आ जाना। बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक। अरे हाँ हाँ, तू फिक्र मत कर, मेरी भांजी की शादी है, मैं पंद्रह दिन क्या एक महीना पहले आ जाऊंगी। अच्छा सुन, कंचन और सीमा को बता दिया? ये सुनते ही सुनीता का तो मुंह ही उतर जाता है। वे अनीता से कहती है, अनीता एक बात मैं तुझसे करना चाहती थी। कंचन और सीमा के हालात तो तुझे पता ही हैं और निधि की शादी हमने एक बहुत बड़े परिवार में तय की है। अब तू तो जानती है, तू तो मेरे ही लेवल पर है ना, तो मैं तुझे बड़े गर्व के साथ उनसे मिलवा सकती हूँ। लेकिन कंचन और सीमा, उनको तो तू जानती ही है ना। पर बहन, अच्छा तो नहीं लगेगा ना, हमारी छोटी बहनें हैं वो। मैं जानती हूँ अगर पिताजी और माँ को पता चला तो वे भी नाराज हो जाएंगे। एक काम करती हूँ, मैं उन्हें शादी का थोड़ा रुक कर बता दूंगी, एक दिन पहले बुला लूंगी। हाँ हाँ, ये ठीक रहेगा। और तू चिंता क्यों करती है, तेरे पास तो इतनी महंगी महंगी पुरानी साड़ियां हैं, उनमें से कोई उनको पहनने के लिए दे देना, फिर वह दोनों अच्छी ही लगेंगी। अरे हाँ, आइडिया तो तूने बहुत अच्छा दिया, मैं अभी कुछ साड़ियां निकाल कर ड्राई क्लीनर को दे देती हूँ। उधर एक महीने बाद जाकर कंचन और सीमा को पता चलता है कि उसकी बड़ी बहन सुनीता की बेटी की शादी तय हो गई है और वे दोनों बहनें भी फोन पर बातें कर रही थी। सुना है दीदी ने बहुत बड़े घर में अपनी बेटी का रिश्ता तय किया है। मैं तो बहुत खुश हूँ। अच्छा है निधि को अच्छा घर मिला है। मैं भी बहुत खुश हूँ कंचन, लेकिन तुमने सोचा है कि शादी में हम नेक क्या देंगे? और अभी तो बहुत तैयारियां करनी है, साड़ी भी लेनी पड़ेगी, बच्चों के कपड़े भी, और निधि के लिए भी कुछ अच्छा सा लेना पड़ेगा, वरना उसके ससुराल वाले क्या कहेंगे कि मौसी ने क्या दिया है। अच्छा सीमा, पहले ये बता तेरा बजट कितना है? मैं अपना बता देती हूँ, फिर ऐसा करते हैं दोनों बहनें मिलकर कोई अच्छा सा गिफ्ट दे देते हैं। इस तरह गिफ्ट भी महंगा हो जाएगा और अच्छा भी लगेगा।
शाम को तेरे जीजाजी आते हैं तो बात करती हूँ, फिर उसके बाद तुझे बताती हूँ। सुनीता के घर शादी की तैयारियां शुरू हो चुकी थी। अनीता भी अपने दोनों बच्चों के साथ वहां पर आ गई, लेकिन सुनीता ने सीमा और कंचन को शादी से दो दिन पहले ही बुलाया था। अरे वाह सुनीता, तुमने तो बहुत अच्छी तैयारियां की हुई हैं, काफी महंगी शादी होगी। तू तो जानती है निधि मेरी इकलौती औलाद है, मैं तो कोई कमी नहीं छोड़ूंगी। और हाँ, तूने कहा था ना कंचन और सीमा के लिए शादी में पहनने के लिए कोई साड़ी, वो मैंने ड्राई क्लीन करा ली है। अब क्या करूं, बहनें हैं, लोगों से तो मिलवाना ही पड़ेगा। हाँ, मैंने भी अपने दोनों बच्चों के कुछ कपड़े अच्छे साफ सुथरे कराकर साथ ले आई हूँ। कंचन और सीमा के बच्चों के कपड़े अगर कमतर लगे तो उन्हें दे दूंगी। दोनों बहनें बैठकर अपनी अमीरी की बातें करने लगी। देखते ही देखते एक महीना बीत गया। शादी से दो दिन पहले सीमा और कंचन की अपने बच्चों के साथ सुनीता के घर आती हैं। घर में शादी का मेला लगा हुआ था। अनीता को अपने से पहले आया देख दोनों बहनें बहुत खुश हो जाती हैं और जाकर उसके गले लग जाती हैं। अरे अनीता दीदी, आप कब आई? सीमा के अचानक पूछने पर अनीता के मुंह से निकल जाता है कि उसे आए हुए तो एक महीना हो चुका है। ये सुनकर कंचन और सीमा एक दूसरे की तरफ देखने लगती हैं। अरे तुम दोनों बुरा मत मान जाना, ऐसा था सुनीता अकेली पड़ गई थी, इसीलिए मैंने सोचा मैं तो बहन हूँ, जा सकती हूँ। हाँ हाँ क्यों नहीं दीदी, हम भी आ सकते थे। अ, कोई बात नहीं, आप आई तो ज़रूर दीदी की बहुत मदद हो गई होगी। सुनीता नौकर के हाथ दोनों बहनों के लिए चाय भिजवा देती है। और बताओ, तुम दोनों की सारी तैयारियां हो चुकी हैं शादी की? हाँ हाँ बिल्कुल हो चुकी हैं, हमारी भांजी की शादी है, भला कोई कसर कैसे छोड़ सकते थे। कंचन और सीमा का पहनावा बिल्कुल साधारण था। बच्चों ने भी बिल्कुल साधारण से ही कपड़े पहने हुए थे। अभी वे लोग चाय पानी पी ही रहे थे कि तभी निधि के ससुराल से कुछ लोग आते हैं। ये बात सुनीता को पता चलती है तो वह भागकर सीमा और कंचन के पास आती है। अरे तुम दोनों थक गई होगी, मैंने तुम दोनों के लिए ऊपर का कमरा तैयार करवा दिया है, जाओ तुम लोग वहां पर आराम कर लो। अभी कुछ मेहमान आए हुए हैं, जरा मैं उन्हें देख लेती हूँ। कंचन और सीमा बच्चों के साथ ऊपर चली जाती हैं। सुनीता अनीता से कहती है कि निधि के ससुराल वाले आए हैं। वे दोनों बातें कर ही रही थी कि तभी सीमा किसी काम से नीचे आती है और पर्दे के पीछे छुपकर अनीता और सुनीता की बातें सुन लेती है।
ये निधि के ससुराल वाले भी अचानक से आ गए। सीमा और कंचन से कैसे मिलवाती? कितने साधारण से कपड़े पहनकर आई हैं, कितनी गरीब लग रही हैं। ओहो, तो क्या ज़रूरत है मिलवाने की, मैं हूं तो। अभी किसी तरह मेहमानों को भेज देते हैं, उसके बाद मेरी बात सुन, जो तूने साड़ियाँ ड्राई क्लीन करवाई थी ना, निकाल कर ला, सीमा और कंचन को दे देते हैं, वह पहनकर कुछ अच्छी तो लगेंगी, और मैं बच्चों के कपड़े दे देती हूँ। अनीता, मैं तो काम में बिजी हूँ, ये काम तू ही देख ले, जाकर अलमारी से साड़ियाँ निकाल ले। सीमा के पैरों तले जमीन निकल जाती है। वह अपनी दोनों बहनों की बातें सुनकर एकदम से हैरान थी। वह उदास होकर ऊपर जाती है और कंचन के कान में जाकर सारी बात बता देती है। ये सुनकर कंचन को भी बहुत बुरा लगता है। उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। फिर बहुत हिम्मत से अपने आंसू पोंछकर वह सीमा से कहती है, सफर लंबा था, इतनी भारी साड़ी नहीं पहनी जाती, तुम भी जानती हो ना। माना कि गरीब हैं, लेकिन हाथ जमीन पर नहीं टिके हुए। मन छोटा मत करो, अमीरी होती ही ऐसी है, सर पर चढ़ जाती है, फिर सामने वाला बहुत छोटा लगने लगता है, उसकी ज़रूरतें भी छोटी लगने लगती हैं। अगर मुझे ऐसा पता होता तो मैं अपनी भारी साड़ी पहनकर आती, पर कोई बात नहीं, चलो हम लोग तैयार हो जाते हैं, कम से कम उनके आने से पहले जो अपनी पहनी हुई साड़ियाँ देने आए। कंचन को सीमा की बात सही लगती है। वे दोनों बहनें जल्दी से तैयार हो जाती हैं और बच्चों को भी सुंदर कपड़े पहना देती हैं। अनीता बड़े बड़े बैग लेकर ऊपर आती है तो सीमा और कंचन को सुंदर कपड़ों में देखकर हैरान रह जाती है। अरे तुम दोनों तो बहुत अच्छी लग रही हो। हाँ दीदी, सफ़र लंबा था इसीलिए हल्के कपड़े पहने हुए थे। अब शादी का घर है तो यहाँ के हिसाब से ही पहने हैं। आखिर हमारी बहनें इतनी अमीर हैं, हमें उनकी इज्जत तो रखनी पड़ेगी। कंचन का इस तरह बोलना अनीता को लग जाता है। वह समझ जाती है कि लगता है दोनों ने उनकी बातें सुन ली। खिसियानी बिल्ली की तरह वापस उस बैग को लेकर वापस आ जाती है और जाकर सुनीता को बता देती है। ओहो, तो इसमें डरने वाली क्या बात है, देखा नहीं था कैसे बनकर आई थी, हम लोगों ने तो उनके लिए अच्छा ही सोचा था। रात को मेहंदी का फंक्शन था। कंचन और सीमा दोनों अपने आप को बड़ा अलग थलग महसूस कर रही थी। अमीर अमीर लोगों के बीच में सुनीता और अनीता सबसे मिलकर बात कर रही थी, लेकिन अपनी दोनों बहनों से वह कुछ भी पूछने को तैयार नहीं थी। देख रही हो सीमा, अमीरी गरीबी का फर्क, ये एक ऐसा फासला है जो रिश्तों में दूरियां बढ़ा देता है। कोई कह सकता है कि हम अनीता और सुनीता की सगी बहनें हैं? हमें तो ऐसा लग रहा है जैसे बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना। सब लोगों से बार बार खाने पीने के लिए पूछा जा रहा है और हमसे अभी तक एक बार भी खाने के लिए नहीं बोला।
देख रही हूँ कंचन, सब देख रही हूँ। मेरी बात मान, हम लोग सुबह ही यहाँ से चलते हैं। अमीरों की शादी में हमारा यहाँ क्या काम? भांजी को जो देने आए थे वे देकर चलते बनते हैं और साथ में आशीर्वाद भी। दोनों बहनें बहुत दुखी थी, लेकिन अनीता सुनीता ने इस तरफ ध्यान ही नहीं दिया। अगले दिन सुबह की बात है। सुनीता दीदी, हम लोग कल से आए हुए हैं, लेकिन आपने एक बार भी हमारे साथ बैठकर बात नहीं की। माना कि शादी का घर है, लेकिन बाकी सबको तो आप पूरा टाइम दे रही हैं। हाँ हाँ, हम लोग गरीब हैं, लेकिन आप ये क्यों भूल गई कि हम आपकी सगी बहनें हैं? हम जानते थे दीदी हम कहाँ आ रहे हैं, उसी के हिसाब से हमने तैयारी भी की थी। तभी निधि वहां आ जाती है। अरे सीमा मौसी, कंचन मौसी, ये सामान यहाँ क्यों रखा है? आप लोग जा रहे हो? पर मेरी शादी तो आज है। जानती हूँ बिटिया, तेरी शादी आज है। अच्छा चल इधर आ, देख तेरी ये दोनों मौसियाँ तेरे लिए क्या गिफ्ट लेकर आई थी। हाँ हाँ मौसी, बताओ ना क्या लाई हो? फिर कंचन अपने बैग से एक सुंदर सा डिब्बा निकालती है और जब उसे खोलती है तो अनीता और सुनीता की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। सीमा और कंचन ने अपनी सेविंग से निधि के लिए हीरे का हार खरीदा था। हीरे का हार देखकर निधि खुशी से उछल जाती है और दोनों मौसियों के गले लग जाती है। क्या बात है मौसी, ये तो बहुत सुंदर है, सचमुच आप दोनों ने तो सबसे बेस्ट गिफ्ट दिया है। अनीता सुनीता एक दूसरे का चेहरा देख रही थी। शर्म के मारे उनकी गर्दन झुक गई थी। अब दोनों सीमा और कंचन से माफी मांग रही थी, लेकिन दोनों बहनों ने अपने स्वाभिमान को ऊपर रखा और शादी को बीच में ही छोड़कर घर वापस चली गई। जब निधि को यह पूरा मामला पता चला तो वह भी अपनी माँ और मौसी पर भड़क गई। मम्मी, मौसी, मुझे आप लोगों से ऐसी उम्मीद नहीं थी। मेरे लिए तो आप सब एक जैसी ही हो। अच्छा हुआ दोनों मौसी आप लोगों को सबक सिखाकर चली गई। अब आपको भी पता चले कि अमीरी गरीबी से ज्यादा बड़े रिश्ते होते हैं जिनमें प्यार होना चाहिए। भगवान न करे कल को अगर मेरे ससुराल वाले गरीब हो गए तो क्या माँ तुम मुझे घर पर नहीं आने दोगी? ये सुनकर सुनीता रोने लगती है और अपनी बेटी से माफी मांगती है। शादी होने के बाद अनीता सुनीता दोनों कंचन और सीमा के घर जाकर उनसे माफी मांगती हैं। कंचन और सीमा भी बड़प्पन दिखाते हुए अपनी बहनों को माफ कर देती हैं।
एक छोटे से गांव में माही और रिया नाम की दो लड़कियां रहती थीं। दोनों में बहुत ही गहरी दोस्ती थी। माही जहां एक किसान की बेटी थी, वहीं रिया वहां के जमींदार की बेटी थी। गांव में एक ही स्कूल था, इसलिए अमीर गरीब सब वहीं पर पढ़ने जाते थे और वहीं पर ही रिया और माही की दोस्ती हुई। पता है माही, मुझे बड़ी खुशी होती है कि तुम मेरी दोस्त हो। तुम कितनी इंटेलिजेंट हो। मैडम जो भी पढ़ाती है वो तुम्हें फट से याद हो जाता है। क्या तुम मेरा एक काम कर सकती हो? हाँ हाँ बोलो, तुम तो मेरी इतनी अच्छी दोस्त हो।
इंग्लिश वाली मैम ने जो काम दिया था ना, वो मेरा पूरा नहीं हुआ है। क्या तुम मेरा काम पूरा कर दोगी? आज मुझे पापा के साथ किसी के यहाँ शादी में जाना है। माही हाँ कह देती है। अधिकतर ऐसा ही होता था। रिया पढ़ाई से चोरी करके सारा काम माही से करवाती थी और माही उसे अपना अच्छा दोस्त समझकर उसका काम कर देती थी। इसी तरह देखते ही देखते समय निकल रहा था। दोनों सहेलियां बारहवीं क्लास में आ गईं। माही, बचपन से देखते हुए आ रही हूँ, तुम हमेशा रिया का काम करती रहती हो। बेटा, उसे भी अपना काम करने दिया करो, तुम्हारी भी बोर्ड की परीक्षा है। माँ, तुम्हें पता है मुझे स्कूल में कोई भी अपना दोस्त नहीं मानता क्योंकि मैं बहुत गरीब हूँ। बस एक रिया ही है जो मुझे अपना इतना अच्छा दोस्त मानती है और उसके अंदर देखो बिल्कुल भी घमंड नहीं है। मेरी बच्ची, जितना तेरा दिल साफ है, रिया का दिल इतना साफ नहीं है। उसे पता है कि तू पढ़ाई में अच्छी है, बस इसीलिए तेरी उससे दोस्ती है। अमीर लोग भला कभी किसी के दोस्त हुए हैं, और तेरे जैसी गरीब लड़की की इतनी अमीर दोस्त, मैं मान ही नहीं सकती कि उसमें उसका कोई लालच ना छिपा हो। माँ, मेरी दोस्ती पर शक मत करो। मत सुनो मेरी बात, एक दिन तुम्हारी आंखें खुद ही खुल जाएगी। और उधर रिया के घर पर, कितना मना किया है तुम्हारे पापा को कि बोर्ड परीक्षा शुरू होने वाली है, इतना बड़ा टीवी घर में नहीं लगाओ। पूरा दिन इस टीवी के आगे बैठी रहती हो, क्या तुम्हें पढ़ाई नहीं करनी? माँ, मैं पढ़ाई करती हूँ, बगैर पढ़ाई करे तो पास नहीं हो जाती ना। कॉपी किताब उठाए तो मैं तुम्हें कभी नहीं देखती, भगवान जाने पढ़ती कैसे और कैसे पास हो जाती हो। माँ, तुम्हें तो पता है मैं सारा काम माही से कराती हूँ और वो बेवकूफ मुझे अपना दोस्त समझकर सारा काम कर देती है। ये तुम उसके साथ गलत कर रही हो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर तुम उसे अपनी सहेली नहीं मानती हो तो उसे सीधा कह दो, वो बेचारी तुम्हें अपना दोस्त समझकर तुम्हारा सारा काम करती रहती है। मैं क्यों अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारूं? अगर वो मुझे अपना दोस्त समझती है तो समझती रहे, मुझे मेरे काम से काम मतलब है। ये कहकर वो दोबारा से टीवी देखने लगती है। अगले दिन स्कूल में माही उसका सारा काम करी हुई कॉपियां उसे दे देती है। रिया, अब तुम्हें अपना काम खुद करना होगा। मेरी माँ ने मुझे साफ मना कर दिया है, कह रही है बोर्ड की परीक्षा है, दिल लगाकर पेपर दो। अच्छा, ऐसी बात है, चलो कोई बात नहीं, तुम पढ़ाई करो। माही ने रिया का काम करना बंद कर दिया। रिया ने भी माही से दूरियां बढ़ानी शुरू कर दी। एक दिन एक सहेली ने रिया से कहा, क्या हुआ रिया, आजकल तुम माही के साथ नहीं रहती हो, हमारे साथ क्यों बैठने लगी हो? अरे यार, क्या बताऊं, मैं कभी भी उसको अपनी सहेली नहीं मानती थी। वो तो बस पढ़ाई में इंटेलिजेंट है इसलिए मैं उसके साथ रहती थी। लेकिन अब जब उसने मेरा काम करने से मना कर दिया तो मैं क्यों उसके साथ रहूं? क्यों हर कोई कहे कि एक गरीब लड़की मेरी दोस्त है? और वैसे भी मुझे उसके साथ चलने में बड़ी शर्म आती थी। कहाँ मेरे कपड़े इतने सुंदर और कहाँ वो इतनी घटिया कपड़ों में घूमती है।
हम्म, ये बात तो तुम बिल्कुल सही कह रही हो। कहाँ तुम कहाँ वो, कपड़ों से ही नहीं वो तो शक्ल से भी गरीब ही लगती है। ये कहकर वो सारी सहेलियां जोर जोर से हंसने लगती हैं, लेकिन वहीं कमरे के बाहर खड़ी हुई माही उन सब की बातें सुन रही थी। उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। माँ सही कहती थी, अमीर लोग कभी भी गरीबों के दोस्त नहीं होते। बचपन से लेकर आज तक मैं हमेशा रिया को अपना अच्छा दोस्त समझती रही और वो मुझसे अपना मतलब निकालती रही। अगर पैसे में इतनी ताकत है तो मुझे भी पैसा कमाना है। फिर वो दिलो जान से बारहवीं कक्षा की परीक्षा की तैयारी करने लगती है। उसने अपने भविष्य को लेकर बहुत कुछ सोच लिया। उसे इतनी मेहनत करता देखकर उसके पिताजी ने एक दिन कहा,
क्या हुआ माही बेटा? आजकल जब भी देखो किताब उठाकर बैठी रहती हो। बेटा इतनी पढ़ाई करने से तो दिमाग भी दुखने लगेगा।
बाबा मुझे एक बात बताओ, क्या पैसे में बहुत ताकत होती है?
देखो बेटा, मानने न मानने की बात है, पर मैं सच कहता हूं, पैसे में ताकत तो होती ही है। पैसे वाले लोगों को देखकर हम जैसे लोग आकर्षित हो ही जाते हैं। पर आज तुम ये सब क्यों पूछ रही हो?
बाबा मुझे भी बहुत पैसा कमाना है, लेकिन सच कहती हूँ, किसी को दुख देने के लिए नहीं, बस किसी को साबित करने के लिए कि अमीर बनना कोई मुश्किल बात नहीं है, पर ईमानदार होना बहुत बड़ी बात है।
मैं समझा नहीं बेटा, तेरे मन में क्या चल रहा है?
फिर वो अपनी और रिया की बात अपने पिताजी को बता देती है। पिताजी, वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी, मैं उसे हमेशा अपना बहुत अच्छा दोस्त मानती थी, लेकिन उसने मेरे बारे में ऐसा कहा और वो मुझे अपना दोस्त भी नहीं मानती थी। अब मुझे भी उस जितना अमीर बनना है और उसे बताना है कि अमीर होना कोई बड़ी बात नहीं है। उसके पिताजी उसके सर पर हाथ रखते हैं और वहां से चले जाते हैं। माही ट्वेल्थ क्लास में फर्स्ट आती है। तुमने स्कूल के साथ साथ हमारे गांव का भी नाम रोशन कर दिया। माही, तुम एक पेपर दे दो, तुम्हें स्कॉलरशिप मिल जाएगी। फिर आगे की पढ़ाई तुम शहर जाकर कर सकती हो और उसके बाद तुम्हें अच्छी नौकरी भी मिल जाएगी। और रिया, तुम तुमने तो सचमुच में मुझे बहुत ही डिसअपॉइंट किया है। देख रहे हो तुम अपने नंबर। रिया घर आती है और अपने जमींदार पिता से कहती है, पापा मैं कुछ नहीं जानती, बस मेरा एडमिशन अच्छे कॉलेज में होना चाहिए।
रिया, तुमने अपने नंबर देखे हैं?
पापा आपके पास तो इतना पैसा है, आप मेरा एडमिशन उसी कॉलेज में कराइएगा जिसमें माही का होगा। एक गरीब किसान की बेटी इतने बड़े कॉलेज में पढ़े और मैं एक जमींदार की बेटी होकर घर में बैठ जाऊं। नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
और रिया बेटी, तुम इतनी परेशान क्यों हो रही हो? अपना मुकाबला एक गरीब किसान की बेटी से कर रही हो। तुम्हें जिस भी कॉलेज में एडमिशन लेना है मुझे बता देना।
माही स्कॉलरशिप के लिए पेपर देती है और वो उसे क्लियर कर लेती है और फिर वो शहर में एक बड़े कॉलेज में एडमिशन भी ले लेती है। देखो बेटा, मैंने सुना है जो शहर चला जाता है वो गांव वापस नहीं आता, और तुम तो फिर भी लड़की हो, वहां कैसे रहोगी? माँ, मुझ पर भरोसा रखो और मुझे पता है मुझे जिंदगी में क्या करना है। माही और रिया दोनों एक ही कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, यहाँ तक कि वो एक ही हॉस्टल में भी रहती हैं। लेकिन रिया माही के पास से गुजरते समय भी अपना मुंह फेर लेती है और वहां पर उसने अपने नए नए दोस्त बना लिए थे जो हमेशा इधर उधर घूमते रहते, पार्टी करते हैं।
माही अपनी पढ़ाई में पूरी तरह फोकस कर रही थी और देखते ही देखते तीन साल पढ़ाई के निकल जाते हैं। माही कॉलेज की पढ़ाई के साथ साथ वहां पर ट्यूशन पढ़ाना भी शुरू कर देती है। वो अपना सारा खर्चा खुद उठाती थी। कॉलेज का आखिरी दिन था और रात को सब लोगों ने एक पार्टी रखी, जिसमें रिया और माही को भी इनवाइट किया गया था और वहीं पर कॉलेज का एक बिगड़ा हुआ लड़का रोहन भी था, जो जब से पार्टी में आया था बस रिया को ही देख रहा था।
यार आज आखिरी दिन है कॉलेज का, आज मुझे रिया से बात करनी होगी। तो तू सोच क्या रहा है? वो सामने खड़ी है, जाकर प्रपोज कर दे।
माही ने उन दोनों की बात सुन ली थी और वो रोहन को रिया के पास जाते हुए देखती है। क्या कहा तुमने? तुम मुझे प्रपोज कर रहे हो? <laughs> शक्ल देखी है तुमने अपनी? <laughs> रिया के पास खड़ी उसकी सहेलियां भी उन लोगों पर हंसने लगती। रोहन और उसका दोस्त गुस्से में वहां से चले आते हैं।
अपने आप को समझती क्या है? मैंने तो सोचा था कि अच्छी लड़की होगी, तमीज से बात करेगी, लेकिन इस पर तो अमीरी का भूत चढ़ा हुआ है। पर वो भूल गई है कि उसने किसको मना किया है। अभी मजा चखाता हूं।
माही उन दोनों की बातें सुन रही थी। वो बहुत डर जाती है कि रोहन रिया के साथ क्या करने वाला है। फिर वो देखती है कि रोहन ने वेटर को बुलाकर रिया की कोल्ड ड्रिंक में कोई दवाई मिलाई है। रिया वो कोल्ड ड्रिंक पी लेती है। तभी अचानक से लाइट बंद हो जाती है और सभी म्यूजिक पर डांस करने लगते हैं। माही रिया को इधर उधर देखती है, लेकिन वो कहीं दिखाई नहीं देती। काफी ढूंढने के बाद भी जब माही रिया को नहीं मिलती तो वो सीढ़ियों से ऊपर की तरफ जाती है और साथ ही साथ वो पुलिस को भी फोन कर देती है। ऊपर जाने पर उसे रिया के चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है और वो उस कमरे के पास जाती है और जोर से धक्का देकर उस कमरे का दरवाजा खोल देती है। तो देखती है कि रोहन ने रिया को पकड़ रखा है। रोहन, रिया को छोड़ दो, मुझे बचाओ माही, मुझे बचाओ।
तुम यहां से जाओ माही, मेरा तुमसे कोई झगड़ा नहीं है।
मैं जानती हूं कि तुम्हारा मुझसे कोई झगड़ा नहीं है, लेकिन रिया मेरी दोस्त है और मैं अपनी दोस्त पर आंच भी नहीं आने दूंगी। माही के मुंह से ये सुनकर रिया को अपने किए हुए बर्ताव पर बड़ी शर्मिंदगी होती है। तभी वहां पर पुलिस भी आ जाती है और रोहन को पकड़ लेती है। मुझे माफ कर दो माही, मैं बहुत शर्मिंदा हूं अपने किए पर। मैं जानती हूँ रिया, तुमने कभी मुझे अपना दोस्त नहीं माना, लेकिन मैंने हमेशा से तुम्हें अपना दोस्त समझा है। मैं तो हमेशा से यही समझती थी कि दोस्ती में अमीर गरीब नहीं होता, लेकिन तुमने मेरी आंखें खोल दी। माही, माही, आज जो तुमने मेरे लिए किया, मैं सच कहती हूँ, आज से मैं तुम्हें अपना अच्छा दोस्त मानूंगी। अच्छी बात है, लेकिन मैं हमेशा तुम्हें अपना दोस्त मानूंगी, लेकिन मैं फिर भी कभी तुमसे बात नहीं करूंगी, क्योंकि सिर्फ तुम्हारी वजह से मैं आज तक कोई और दोस्त नहीं बना पाई, क्योंकि तुम्हारे तोड़े गए भरोसे ने मुझे कभी किसी और पर भरोसा होने ही नहीं दिया। ये कहकर माही वहां से चली जाती है और रिया को बड़ी शर्मिंदगी होती है।